हेलो फ्रेंड, तो कैसे हो आप सभी, स्वागत करते हैं आप सभी के yuvashakti GK Quiz में। तो फ्रेंड आज जो है कि बिहार पुलिस 2023 के लिए साइंस का प्रैक्टिस सेट लेके आए हुए हैं, क्योंकि फ्रेंड आप सबको बताऊंगे कि साइंस का बिहार पुलिस में अच्छा खासा वेटेज रहता है। लगभग जो है कि 30 क्वेश्चन आप सभी से पूछा जाता है साइंस में, फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायो से। तो आज की इस प्रैक्टिस सेट में हम सभी सारे सिलेक्टेड क्वेश्चन सिर्फ कवर करने वाले हैं, V.V.I question जो डायरेक्ट एग्जाम में पूछा जाए वही सब क्वेश्चन को हम सभी कवर करने वाले हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज की इस प्रैक्टिस सेट को हम सभी। देखिए ये प्रैक्टिस सेट आपको डेली शाम में 7 बजे मिल जाएगा, तो आप इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब करके घंटे को प्रेस कर लीजिएगा ताकि बिहार पुलिस कांस्टेबल से संबंधित जो भी क्लास हो उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले प्राप्त हो सके। फ्रेंड आज की इस वीडियो को लाइक करके आप सभी शेयर अपने दोस्तों में जरूर कीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। आइए आज के सेट का फर्स्ट क्वेश्चन करते हैं कि विकासवाद का सिद्धांत किसने दिया था। देखिए अगर इन सेट में किसी भी क्वेश्चन का आंसर पता हो तो अपना आंसर आप सभी नीचे कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। तो विकासवाद का सिद्धांत किसने दिया था? चार्ल्स डार्विन ने दिया था, ध्यान रखिएगा आप सभी। तो ऑप्शन में बी राइट आंसर रहेंगे। अगर क्वेश्चन पूछ लिया जाए आप सभी से कि विकासवाद का सिद्धांत किसने दिया था तो ध्यान रखिएगा चार्ल्स डार्विन ने दिया था। अगला है, हैजा के टीका की खोज किसने की थी? हैजा के टीके या टीका की खोज जो की गई थी यह किसके द्वारा की गई थी? रॉबर्ट कोच के द्वारा। ऑप्शन में ए राइट आंसर रहेंगे। अगला क्वेश्चन देख लीजिए, जीवाणु की खोज किसने की थी फ्रेंड? तो जीवाणु की खोज मूल्यवान हॉक यानी कि कहें तो ल्यूवेन हॉक के द्वारा, ध्यान रखिएगा, जीवाणु की खोज की गई थी विक्टोरिया। अगला है, भारतीय नारी की पूजा निगम की स्थापना कब हुई थी? भारतीय नारी की पूजा निगम की स्थापना, तो देखिए इसकी स्थापना जो की गई थी उन्नीस सौ सतासी ईस्वी में। तो ऑप्शन में बी करेक्ट आंसर रहेंगे। अगला है, हृदय प्रत्यारोपण की खोज किसने की थी फ्रेंड? चलिए क्वेश्चन नंबर 5 के लिए आपसे राइट आंसर बताएंगे। हृदय प्रत्यारोपण की खोज जो की गई थी यह किसके द्वारा की गई थी? तो राइट आंसर ऑप्शन में बी हो जाएंगे, ध्यान रखिएगा क्रिश्चियन बर्नार्ड के द्वारा हृदय प्रत्यारोपण की खोज की गई। अगला क्वेश्चन है, भारत ने दूसरा परमाणु विस्फोटक कब किया था? आप सभी को पता होंगे कि भारत में पहला परमाणु परीक्षण जो हुआ था वो आपका 1974 में हुआ था, 18 मई 1974 को किया गया था। पर यहाँ पर पूछा गया है दूसरा परमाणु परीक्षण के बारे में, तो इसका option number D right answer हो जाएंगे, 13 मई 1900 को किया गया था। अगला क्वेश्चन देख लीजिए, मानव निर्मित प्रथम उपग्रह जो था वो कौन सा था? तो देखिए मानव निर्मित प्रथम उपग्रह का है तो कृत्रिम उपग्रह जो था वो स्पुतनिक 1 था, ध्यान रखिएगा आप सभी, याद रहेगा आप सभी को स्पुतनिक 1। अगला है, रेबीज के टीके की खोज किसने की थी?
रेबीज, देखिए रेबीज नामक बीमारी जो होता है वो कुत्ते के काटने से होता है और इसके टीके की खोज जो की गई थी लुई पाश्चर के द्वारा की गई थी, यानी option number D right answer रहेंगे। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेंगे, ध्यान रखिएगा आप सभी। अगला है धोवन सोडा, जिसे वॉशिंग सोडा कहा जाता है, इसका रासायनिक नाम जो है वो क्या है? तो देखिए इसका रासायनिक नाम जो है सोडियम बाइकार्बोनेट है, ध्यान रखिएगा आप सभी। ऑप्शन सी राइट आंसर रहेंगे। अगर आप सभी से इसका सूत्र के बारे में पूछ लिया जाए वॉशिंग सोडा का, तो ध्यान रखिएगा N A two C O three होता है इसका सूत्र, तो याद रखिएगा आप सभी। अगला क्वेश्चन है विटामिन सी का रासायनिक नाम क्या है? तो आप सभी को पता होंगे फ्रेंड कि विटामिन सी का रासायनिक नाम कई बार आप सभी को बताए हैं, रिपीट क्वेश्चन है, कई बार ये क्वेश्चन का आंसर आप सभी को बताए हैं। और विटामिन सी जो है खट्टे पदार्थ में पाया जाता है, इसका सबसे अच्छा स्रोत जो होता है वो आंवला होता है। तो तो राइट आंसर ऑप्शन में भी जाएंगे एस्कॉर्बिक एसिड, ध्यान रखिएगा विटामिन सी का रासायनिक नाम है। क्लियर है, ऑप्शन में बी राइट आंसर रहेंगे। अगला क्वेश्चन है रतौंधी किसकी कमी से होता है? ये भी क्वेश्चन कई बार आप सभी को बताए हैं। चलिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर बताइएगा आप सभी। तो देखिए रतौंधी जो होता है विटामिन ए की कमी से होता है, याद रहेगा आप सभी को। और विटामिन ए का सबसे अच्छा स्रोत क्या है? गाजर है, ध्यान रखिएगा गाजर सबसे अच्छा स्रोत है इसका। और विटामिन ए को हम सभी क्या कहते हैं? रेटिनॉल कहते हैं, इसका रासायनिक नाम होता है रेटिनॉल। विटामिन बी का रासायनिक नाम क्या होता है? थायमिन होता है, इसकी कमी से बेरी बेरी रोग होता है। और विटामिन सी की कमी से कौन सा रोग होता है? स्कॉर्बिक रोग होता है, ध्यान रखिएगा आप सभी। और विटामिन डी का रासायनिक नाम क्या है? तो कैल्सीफेरॉल है, ध्यान रखिएगा आप सभी। कौन सा है? कैल्सीफेरॉल, तो याद रहेगा आप सभी को, ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन देख लीजिए, लाफिंग गैस का रासायनिक नाम क्या है? तो देखिए लाफिंग गैस जो है नाइट्रस ऑक्साइड है, जिसे हम सभी एन टू ओ कहते हैं। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन में हो जाएंगे नाइट्रस ऑक्साइड, जिसे हम सभी लाफिंग गैस या हंसने वाला गैस भी कहते हैं। अगर इसका सूत्र की बात किया जाए तो एन टू ओ होता है। अगर आपसे इसे क्वेश्चन पूछ लिया जाए कि मीथेन का रासायनिक सूत्र क्या होता है तो सी एच फोर होता है। अगर आपसे इसे पूछ लिया जाए कि ओजोन का रासायनिक सूत्र जो होता है वो क्या होता है? ओ थ्री होता है, ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन कर लेते हैं फ्रेंड कि प्लास्टर ऑफ पेरिस का रासायनिक नाम क्या है? तो राइट आंसर ऑप्शन में जाएंगे कैल्शियम सल्फेट हेमीहाइड्रेट, ध्यान रखिएगा आप सभी, ये प्लास्टर ऑफ पेरिस का रासायनिक नाम है। अगर इसका सूत्र की बात किया जाए तो इसका रासायनिक सूत्र जो होता है C A S O four, C A S O four into half H two O होता है, ध्यान रखिएगा आप सभी। तो ऑप्शन नंबर इसका डी राइट आंसर है कैल्शियम सल्फेट हेमीहाइड्रेट। अगला क्वेश्चन है विटामिन सी का सबसे अच्छा स्रोत क्या है?
तो अभी आपको क्या बताए थे, आंवला विटामिन सी का सबसे अच्छा स्रोत होता है। अगला है बेरी बेरी रोग किस विटामिन की कमी के कारण होता है? फ्रेंड विटामिन से ज़्यादा क्वेश्चन आपको क्यों बता रहे हैं, क्योंकि यहाँ से क्वेश्चन ज़्यादातर पूछा जाता है, तो विटामिन को आप सभी ज़रूर याद रख लीजिएगा। बेरी बेरी रोग किस विटामिन की कमी के कारण होता है? तो आप सभी को बताए थे विटामिन बी वन की कमी के कारण होता है, तो ध्यान रखिएगा आप सभी। अगला है वसा में घुलनशील विटामिन जो है वो कौन कौन सा है जो वसा में घुलता है? एक होता है जल में घुलनशील और एक होता है वसा में घुलनशील। तो देखिए वसा में घुलनशील विटामिन जो है ये सभी है, ध्यान रखिएगा। ए, डी और के। देखिए जितने भी विटामिन है बी और सी को छोड़ाकर जितने भी विटामिन है वे सभी क्या है, वसा में घुलनशील विटामिन है, जबकि बी और सी जल में घुलनशील विटामिन है। तो याद रहेगा आप सभी को विटामिन बी सी जो है ये जल में घुलनशील होते हैं, ना कि वसा में, जबकि आपका vitamin A, vitamin D, vitamin K, vitamin vitamin B group जो है वो भी क्या होता है, वो आपका वसा में घुलनशील होता है। विटामिन ई भी आपका वसा में घुलनशील है, तो याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन है जल में घुलनशील विटामिन कौन सा है? तो अभी आपको बताए थे कि जल में घुलनशील जो है विटामिन बी और सी, ये मात्र दो ही विटामिन है जो कि जल में घुलनशील है। बाकी बात जितने विटामिन है वो क्या है, वसा में घुलनशील है। तो option number C right answer रहेंगे। अगला है विटामिन ए की कमी से कौन सा रोग होता है? तो आपको क्या बताए थे कि विटामिन ए का रासायनिक नाम रेटिनॉल है और इसकी कमी से रतौंधी होता है, ध्यान रखिएगा। और इसका सबसे अच्छा स्रोत क्या है, गाजर है। अगला है विटामिन बी का रासायनिक नाम क्या है? तो आपको क्या बताया, विटामिन बी का रासायनिक नाम थायमिन है। अगला क्वेश्चन देखिए, रेटिनॉल किसका रासायनिक नाम है, ए का। एस्कॉर्बिक एसिड किसका है, सी का। टेकोफेरॉल किसका है, विटामिन ई का टेकोफेरॉल है, ध्यान रखिएगा आप सभी। तो ध्यान रखिएगा आप सभी, टेकोफेरॉल विटामिन ई का। अगला है विटामिन ए का रासायनिक नाम रेटिनॉल। अगला क्वेश्चन है बेकिंग सोडा, जिसे हम सभी खाने वाला सोडा कहते हैं, रासायनिक नाम क्या है? खाने वाला सोडा का रासायनिक नाम जो है वो क्या है? रिपीट हुआ है यहाँ पर से, तो सिंपल से बताइए कि बेकिंग सोडा जिसे खाने वाला सोडा कहा जाता है, इसका रासायनिक नाम क्या है? तो इसका रासायनिक नाम ऑप्शन नंबर बी हो जाएंगे, सोडियम बाइकार्बोनेट होता है इसका रासायनिक नाम। तो अगर क्वेश्चन आपसे इसे पूछ लिया जाए कि खाने वाला सोडा या बेकिंग सोडा का रासायनिक नाम क्या है, तो सोडियम बाइकार्बोनेट। अगर आप सभी से क्वेश्चन पूछ लिया जाए कि बेकिंग सोडा का रासायनिक सूत्र क्या होता है, तो N A H N A H C O three होता है। तो ध्यान रखिएगा आप सभी, N A H C O three होता है। अगला है बिना बुझा हुआ चूना का रासायनिक सूत्र।
बिना बुझा हुआ चूना का रासायनिक सूत्र क्या है? सी ए ओ है। ऑप्शन में डी राइट आंसर रहेंगे। अगला है, शुष्क बर्फ कहा जाता है। तो शुष्क बर्फ किसे कहा जाता है? ठोस कार्बन डाइऑक्साइड को शुष्क बर्फ कहा जाता है फ्रेंड। तो ए राइट आंसर रहेंगे, ध्यान रखिएगा आप सभी। अगला है, अश्रु गैस का रासायनिक नाम क्या है? अश्रु गैस जो है इसका रासायनिक नाम क्या है? तो सी राइट आंसर रहेंगे, क्लोरोएसिटोफिनॉन जो है कि अश्रु गैस का रासायनिक नाम है। अगला है, स्कॉर्बिक रोग किस विटामिन की कमी के कारण होता है? देखिए किस प्रकार से घुमा घुमा के क्वेश्चन पूछा जा रहा है। तो विटामिन सी की कमी से स्कॉर्बिक रोग होता है। अगला है, विटामिन डी का सर्वोत्तम स्रोत क्या है? तो देखिए विटामिन डी की कमी से जो रोग जो होता है वो जो आपका हड्डी होता है वो क्या हो जाता है? कमजोर होता है। और सबसे अच्छा स्रोत जो होता है इसका सूर्य का प्रकाश होता है। तो ध्यान रखिएगा option number C right answer रहेंगे। क्लियर है। अगला क्वेश्चन देखिए, विटामिन बी सेवन कर लीजिएगा आप सभी। विटामिन बी सेवन का रासायनिक नाम जो है वो क्या है? तो देखिए विटामिन बी सेवन का रासायनिक नाम बायोटीन होता है। ऑप्शन में बी राइट आंसर रहेंगे। अगला क्वेश्चन है, नपुंसकता या बंध्यता किस विटामिन की कमी के कारण होता है? नपुंसकता या बंध्यता जो होता है ये किस विटामिन की कमी के कारण होता है फ्रेंड? चलिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर आपसे बताएंगे। तो विटामिन ए की कमी के कारण होता है। अगला है, विरंजक चूर्ण का रासायनिक नाम क्या है? क्वेश्चन नंबर 29 के लिए आपसे राइट आंसर बताएंगे, विरंजक चूर्ण का रासायनिक नाम। तो डी राइट आंसर है, ब्लीचिंग पाउडर है इसका रासायनिक नाम, ध्यान रखिएगा आप सभी। Option number D right answer है। अगर आपसे इसे विरंजक चूर्ण का रासायनिक सूत्र पूछ लिया जाए तो C A O C L two होता है, ध्यान रखिएगा आप सभी। अगला क्वेश्चन है, साधारण नमक का रासायनिक नाम क्या है? साधारण नमक का रासायनिक नाम क्या होता है? तो ध्यान रखिएगा आप सभी, सोडियम क्लोराइड होता है। ऑप्शन में ए राइट आंसर रहेंगे। अगर इसका सूत्र की बात किया जाए तो इसका सूत्र जो होता है एन ए सी एल होता है, ध्यान रखिएगा आप सभी, साधारण नमक का सूत्र। अगला क्वेश्चन है, ध्वनि तरंग किसके द्वारा प्रतिध्वनि उत्पन्न करते हैं? चलिए क्वेश्चन नंबर टू के लिए आप सभी राइट आंसर बताएंगे कि ध्वनि तरंग जो कि फ्रेंड ये किसके द्वारा प्रतिध्वनि उत्पन्न करते हैं? तो right answer option number C हो जाएंगे, परावर्तन के कारण उत्पन्न करते हैं। तो याद रहेगा आप सभी को, ध्वनि तरंग जो होते हैं वो किसके कारण प्रतिध्वनि उत्पन्न करते हैं? तो परावर्तन के कारण। अगला क्वेश्चन कर लेते हैं question number three. Question number three ये है कि जीवन वातावरण की अंतर अभिक्रिया से संबंधित जीव विज्ञान की शाखा कहलाती है। जीवन वातावरण की अंतर अभिक्रिया से संबंधित जीव विज्ञान की शाखा क्या कहलाती है?
तो इसे हम सभी पारिस्थितिकी कहते हैं, ध्यान रखिएगा आप सभी। क्या कहा जाता है? पारिस्थितिकी कहा जाता है। अगला क्वेश्चन कर लेते हैं, क्वेश्चन नंबर फोर, भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान समिति के अध्यक्ष कौन थे? तो ए राइट आंसर हो जाएंगे विक्रम साराभाई। ध्यान रखिएगा विक्रम साराभाई जो है भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान समिति के अध्यक्ष थे। अगर आप सभी से क्वेश्चन पूछ लिया जाए कि भारत का अंतरिक्ष एजेंसी कौन सी है, तो इसरो है। और इसकी स्थापना कब हुई थी फ्रेंड? तो ध्यान रखिएगा आप सभी पंद्रह अगस्त पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ उनहत्तर में इसकी स्थापना की गई थी फ्रेंड। और इसरो का मुख्यालय कहाँ पे है? बेंगलुरु में है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से वह वैज्ञानिक कौन है जिसे पहली बार रुधिर परिसंचरण की व्याख्या की थी? राइट आंसर ऑप्शन में जाएंगे विलियम हार्वे ने। ध्यान रखिएगा आप सभी, विलियम हार्वे ने पहली बार रुधिर परिसंचरण की व्याख्या की थी। तो ऑप्शन में बी राइट आंसर है। देखिए इसी क्लास में सारा क्वेश्चन आपसे याद करने का कोशिश कीजिएगा, और जहां तक कोशिश है कि सारा क्वेश्चन इसी क्लास में आपको याद करवा दिया जाए, उस प्रकार से समझा के आपको। तो याद रखिएगा पहली बार रुधिर परिसंचरण की व्याख्याएं विलियम हार्वे के द्वारा की गई। अगला है भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन इसरो की स्थापना कब हुई थी फ्रेंड? तो अभी आपको इसका डेट बताएं कि इसरो की स्थापना कब हुई थी। इसका मुख्यालय बेंगलुरु में है और इसकी स्थापना फ्रेंड उन्नीस सौ उन्नीस सौ उनहत्तर में की गई थी, पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ उनहत्तर को। अगला है भारत का पहला परमाणु रिएक्टर अप्सरा कहाँ स्थित है? भारत का पहला परमाणु रिएक्टर कौन सा है? अप्सरा है, और ये कहाँ पर स्थित है? ट्राम्बे में स्थित है, ध्यान रखिएगा। ए राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है होम्योपैथी चिकित्सा के जनक कौन है? होम्योपैथी चिकित्सा के जनक जो है फ्रेंड ये कौन है? तो ए राइट आंसर है हेनीमैन। हेनीमैन जो है फ्रेंड ये होम्योपैथी चिकित्सा के जनक माने जाते हैं इसे। अगला क्वेश्चन कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन, कल्पना चावला का जन्म कहाँ हुई थी? ए राइट आंसर हो जाएंगे करनाल में कल्पना चावला का जन्म हुआ था। ये भारतीय अंतरिक्ष यात्री थी कल्पना चावला, और इसका जन्म जो हुआ था सत्रह मार्च को, सत्रह मार्च उन्नीस सौ बासठ में इसका जन्म हुआ था करनाल में। और इसकी मृत्यु की अगर बात किया जाए, कल्पना चावला की मृत्यु की बात किया जाए तो एक फरवरी, ध्यान रखिएगा एक फरवरी 2003 को मृत्यु हुई थी जब अंतरिक्ष से वापस लौट रही थी। तो क्वेश्चन यहाँ से पूछा जाता है कि भारत की प्रथम महिला कौन थी जो अंतरिक्ष में गई थी, तो कल्पना चावला होंगी। अगला क्वेश्चन है एंटीसेप्टिक सर्जरी का आविष्कार किसने किया था?
तो बी राइट आंसर है जोसेफ जोस्टर के द्वारा एंटीसेप्टिक सर्जरी का आविष्कार किया गया। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन ये बन रहा है कि भारत का प्रथम परमाणु बिजली घर कहाँ प्रारंभ किया गया था? चलिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर बताएंगे। इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? देखिए भारत का प्रथम परमाणु बिजली घर की बात किया जा रहा है तो राइट आंसर ऑप्शन में से जाएंगे तारापुर महाराष्ट्र, ध्यान रखिएगा यहाँ पर प्रथम परमाणु बिजली घर स्थापित किया गया था। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन ये बन रहा है कि भारत के पृथ्वी प्रक्षेपास्त्र की तुलना रूस के किस प्रक्षेपास्त्र से की जाती है? तो ये की जाती है स्कर्ट से, ध्यान रखिएगा आप सभी, option number C right answer रहेंगे। अगला है भारत की प्रथम महिला अंतरिक्ष यात्री कौन थी फ्रेंड? इससे पहले आपको बताए थे कि भारत की प्रथम महिला अंतरिक्ष यात्री कौन थी? कल्पना चावला थी, ध्यान रखिएगा आप सभी, option number D right answer रहेंगे। अगला क्वेश्चन है जेनेटिक्स कोड की खोज किसने की थी? देखिए कल्पना चावला का जन्म कहाँ हुआ था? करनाल में हुआ था। करनाल कहाँ पे? हरियाणा में। इसकी मृत्यु कब हुई थी? 2003 में। तो ध्यान रखिएगा आप सभी, 2003 में मृत्यु हुई थी जब वो अंतरिक्ष वापस आ रही थी। इस क्वेश्चन का राइट आंसर बताएंगे आप सभी, जेनेटिक्स कोड की खोज किसने की? तो right answer option number D हो जाएंगे हरिगोविंद खुराना के द्वारा किया गया था फ्रेंड, ध्यान रखिएगा आप सभी, यानी कि डी राइट आंसर रहेंगे। अगला क्वेश्चन कर लेते हैं, क्वेश्चन नंबर पंद्रह है कि उत्परिवर्तन का सिद्धांत किसने दिया था? चलिए क्वेश्चन नंबर पंद्रह के लिए आपसे राइट आंसर बताएंगे, उत्परिवर्तन का सिद्धांत किसने दिया था फ्रेंड? तो राइट आंसर ऑप्शन में दे जाएंगे ह्यूगो डी ब्रिज के द्वारा उत्परिवर्तन का सिद्धांत दिया गया था। अगला है यदि किसी वस्तु का वेग दोगुना कर दिया जाए तो क्या होगा? तो देखिए यदि किसी वस्तु का वेग को दोगुना कर देंगे तो संवेग दोगुना हो जाता है, गतिज ऊर्जा चार गुनी हो जाती है। तो दोनों को याद रखिएगा आप सभी, यदि किसी वस्तु का वेग को दोगुना करेंगे, किसको? वेग को अगर दोगुना करेंगे तो संवेग उसका दोगुना होगा, प्लस में गतिज ऊर्जा चार गुनी होती है। तो ध्यान रखिएगा संवेग दोगुना, गतिज ऊर्जा चार गुनी हो जाती है। तो ऑप्शन में सी राइट आंसर रहेंगे, उपयुक्त में से दोनों। अगला है श्री हरिकोटा प्रक्षेपण केंद्र कहाँ स्थित है? चलिए क्वेश्चन नंबर सत्रह के लिए आपसे राइट आंसर बताएंगे। तो ये स्थित है आंध्र प्रदेश में, ध्यान रखिएगा श्री हरिकोटा प्रक्षेपण केंद्र आंध्र प्रदेश में है। अगला है भारत ने अपना पहला परमाणु विस्फोटक कहाँ किया था? तो आपसे को पता होंगे राजस्थान में किया था, पोखरण में पहला परमाणु विस्फोटक किया था। और ये डेट क्या है? तो ध्यान रखिएगा अठारह मई, अठारह मई उन्नीस सौ चौहत्तर को किया था पहला परमाणु विस्फोटक पोखरण में। पोखरण कहाँ है? राजस्थान में। अगला है भारत ने अपना पहला परमाणु विस्फोटक कब किया था?
तो अभी आपको डेट बताएं कि ये क्या था, 18 मई 1974 को। अगला है, परमाणु ऊर्जा आयोग का गठन किसकी अध्यक्षता में किया गया था? चलिए क्वेश्चन नंबर 20 के लिए आपसे राइट आंसर बताएंगे। परमाणु ऊर्जा आयोग का गठन किसकी अध्यक्षता में किया गया था फ्रेंड? तो याद रखिएगा आप सभी, डॉक्टर होमी जहांगीर भाभा की अध्यक्षता में किया गया था। जो भी ऑप्शन नंबर ए को टिक करें बिल्कुल राइट आंसर है, आंसर को मैच कर लीजिएगा आप सभी। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 21, भारत में निर्मित पहला बहुउद्देशीय उपग्रह कौन सा है? क्वेश्चन समझिए, क्वेश्चन क्या कहना चाह रहा है, भारत में निर्मित पहला बहुउद्देशीय उपग्रह कौन सा है? तो right answer option number D हो जाएंगे इनसेट टू ए है, ध्यान रखिएगा। इनसेट टू ए भारत में निर्मित प्रथम उपग्रह था, तो ऑप्शन में डी राइट आंसर रहेंगे। अगला है रडार का अर्थ है, तो राइट आंसर ऑप्शन में हो जाएंगे रेडियो डिटेक्शन एंड रेजिंग होगा, ध्यान रखिएगा। तो रडार का फुल फॉर्म क्या है? Radio detection and ranging, A correct answer रहेंगे। अगला क्वेश्चन कर लेते हैं, भाभा परमाणु अनुसंधान केंद्र की स्थापना कब हुई थी? तो इसकी स्थापना जो कि फ्रेंड 1955 में की गई थी, ध्यान रखिएगा। भाभा परमाणु अनुसंधान केंद्र की स्थापना 1955 में की गई थी। अगला क्वेश्चन देखिए, भारत का अंटार्कटिका अध्ययन केंद्र कहाँ स्थित है? तो ये है गोवा में, ध्यान रखिएगा। कहाँ पे है? गोवा में। अगला क्वेश्चन देख लीजिए, क्वेश्चन नंबर 25 है। क्वेश्चन नंबर 25 ये बन रहे कि मलेरिया के कीटाणु की खोज किसने की थी? चलिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर बताएंगे फ्रेंड आप सभी, मलेरिया के कीटाणु की खोज किसने की थी? तो राइट आंसर ऑप्शन में हो जाएंगे रोनाल्डो रॉस के द्वारा किया गया था इसकी खोज। तो ए करेक्ट आंसर रहेंगे रोनाल्डो रॉस के द्वारा। अगला क्वेश्चन है, डीएनए की खोज किसने की थी? डीएनए की जो खोज की गई थी फ्रेंड ये किसके द्वारा की गई थी? वाटसन एवं क्रिक के द्वारा। तो ऑप्शन में सी राइट आंसर रहेंगे, वाटसन एवं क्रिक के द्वारा डीएनए की खोज की गई। अगला क्वेश्चन कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर 27, इंसुलिन की खोज किसने की थी?
बैंटिंग ने इंसुलिन की खोज की थी। तो ऑप्शन में ए राइट आंसर रहेंगे। अगला क्वेश्चन कर लेते हैं फ्रेंड कि महिला अंतरिक्ष यात्री कल्पना चावला का निधन कब हुआ था? तो आप सबको बताए थे कि इसकी मृत्यु जो हुई थी 2003 में हुआ था, अंतरिक्ष से वापस आते वक्त। अगला क्वेश्चन कर लेते हैं, क्वेश्चन नंबर 30 है, राष्ट्रीय विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी की स्थापना कब हुई थी फ्रेंड? तो right answer option number B हो जाएंगे, 15 अक्टूबर 1990 को राष्ट्रीय विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी की स्थापना हुई थी। तो option number B correct answer हो जाएंगे। तो चलिए आज के इतना ही। आज के सेट कैसा लगा आपसे नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। अगर आज के सेट अच्छा लगा, हेल्पफुल हो तो क्लास को लाइक कीजिएगा और अपने दोस्तों में जरूर शेयर कीजिएगा। आप सभी मिलते हैं, जय हिंद, वंदे मातरम। ध्यान रखिएगा, पढ़ाई करते रहिएगा आप सभी। जय हिंद।